मैं ना जी बड़ी सुंदर सी जगह पे आया हूँ। इस जगह को कहते हैं Perfume Point. ये new zealand नेपियर में है। पहले मैं आपको इस जगह की कुछ झलकियाँ दिखाता हूँ, इतनी खूबसूरत है आपका मन खुश हो जाएगा। लेकिन बाद में आपको बताऊंगा, आपको आश्चर्य भी होगा, हैरानी भी होगी कि इस जगह को Perfume Point क्यों कहा जाता है। तो पहले आपको बाहर निकलते हैं गाड़ी से और दिखाते हैं इतनी खूबसूरत जगह जिसे कहते हैं Perfume Point.
गाड़ी से निकलते ही जब ठंडी हवा बदन को छूती है तो सारे दिन की थकान दूर हो जाती है। काफ़ी सुंदर है यहाँ का व्यू।
चल रही है तो, तो मैं Perfume Point पे खड़ा हूँ, जो आपको पीछे बिल्डिंग सी दिखाई दे रही है ना, तो ये है मेन जो Perfume Point का जो आइकॉनिक है, तो ये मेन है। और
देखने में ना ये मुझे पुराना लाइट हाउस लगता है। इस पे देखिए कितने सुंदर सुंदर उन्होंने मुराल्स वगैरह बना रखे हैं। ये सारा मौरी कल्चर और फिश जो है यहाँ की उसको दिखाता है। देखिए पाँच किलोमीटर की स्पीड भी लिखी है, शायद ये जो आने वाले शिप हैं उनके बारे में बताता है। और बहुत ही सुंदर पेंटिंग करके इसको सजाया हुआ है। लेकिन कुछ लोग ना यहाँ पे ग्रेफिटी भी कर देते हैं, जैसे वो स्प्रे कैन लेकर आते हैं और ये देखिए कुछ बना रखा है। तो आगे बढ़ते हैं। ये देखिए, ये जो आपको पत्थर से दिखाई दे रहे हैं ये natural नहीं है। इनको जो नेपियर की काउंसिल है उन्होंने लाकर यहाँ पे एक जो है वॉकवे सा बना दिया है। देखने में कितना खूबसूरत लगता है। आप इस पे वॉक भी कर सकते हैं और समंदर में आगे तक जा सकते हैं। इतना सुंदर लगता है ना, दूर से आप देखेंगे वो लाइट हाउस और ये पत्थर, काफ़ी सुंदर मेल है इनका। तो आपको समंदर में कहीं-कहीं कश कश्तियाँ दिखाई दे रही हैं, क्योंकि आज गर्मी थी तो शाम को लोग निकले हैं अपनी-अपनी कश्तियाँ, अपनी कनोइस ये देखिए समंदर में लेकर आए हुए हैं और काफ़ी इंजॉय कर रहे हैं। new zealand जो है चारों तरफ पानी से घिरा होने की वजह से यहाँ पे बहुत से लोगों के पास अपनी पर्सनल कश्तियाँ और ये छोटी-छोटी बोट्स, ये तो काफ़ी सस्ती भी हैं, चार सौ से शुरू हो जाती हैं और दस हज़ार तक जाती हैं, कोई भी ले सकता है। ये डॉलर की बात कर रहा हूँ क्योंकि new zealand में कमाई अच्छी है तो यहाँ के लोगों की परचेजिंग पावर भी अच्छी है। तो यहाँ पे आप देख लीजिए लहरें जो हैं छोटी-छोटी लहरें रहती हैं, इसलिए ना मैं आगे चल के आपको दिखाऊंगा कुछ लोग यहाँ पे नहा भी रहे हैं। और एक बोट जो है अपने शायद ये फिशिंग करके आए होंगे, वापस आ रही है।
और अब चलते हैं दूसरी ओर, मैं आपको कुछ और दिखाता हूँ। और देख लीजिए दूसरी ओर भी कुछ और जो लोग हैं अपना फन कर रहे हैं और समंदर में अपनी किश्ती को चला रहे हैं। वो सामने जो आपको दिखाई दे रहा है वो है पोर्ट, नेपियर का पोर्ट भी यहाँ से दिखाई देता है। एक बड़ा सा कंटेनर आया हुआ है, सॉरी शिप आया हुआ है, उस पर कंटेनर ही कंटेनर हैं। इस साइड पहाड़ी पे जिसे हॉस्पिटल हिल कहा जाता है, घर आपको दिखाई दे जाएंगे, उनके सबके पास समंदर का व्यू है। और इस शिप की बात कर रहा था जिसमें शायद हज़ारों कंटेनर भरे पड़े हैं। और यहाँ पे आपको ना सील्स भी कभी-कभी दिखाई दे जाती हैं, तो लोगों से उन्होंने अनुग्रह किया है कि उनको तंग ना करें, उन्हें रेस्क्यू नहीं चाहिए, वो रेस्ट करने यहाँ पे आती हैं। तो किस्मत अच्छी हो तो दिखाई दे जाती हैं। ये जो आप कीवी देख रहे हैं ये लोकल आर्टिस्ट हैं यहाँ के, उनकी आर्ट है, तो उनकी आर्ट को भी यहाँ पे रिप्रेजेंट किया जाता है। और लिखा है कि डू नॉट क्लाइम, इस पे चढ़े मत। तो शायद ये पत्थर से बना हुआ है, काफ़ी सुंदर है।
यहाँ पे काफ़ी बड़ी बड़ी चेयर लगी हुई हैं, तो मैंने सोचा मैं भी बैठ के आराम कर लूँ।
पांच है जी टोटल चेयर, पांचों का अलग अलग रंग। बड़ी इतनी कि छः साढ़े छः फुट का आदमी भी इस पे बैठे तो छोटा सा लगे। ये जो आदमी आप देख रहे हैं ये छः फुट का होगा और बैठा एंजॉय कर रहा है। तो बहुत बड़ी बड़ी चेयर इन्होंने लगा के ना इस बीच को और भी सुंदर सा बना दिया है। ये डुलक्स पेंट वालों ने अपनी मशहूरी भी की हुई है, शायद उन्होंने पेंट किया है यहाँ पे। तो देखिए मैं मेरे पाँव देखिए <laughs> मैं देख रहा हूँ समंदर को, और यहाँ पे खूब एंजॉय हो रहा है इन चेयर पे बैठने के बाद। आपको ये चेयर्स कैसी लगी कमेंट करके बताना। तो ये देखिए मैं बता रहा था कि कुछ लोग नहा भी रहे हैं, ये मैंने काफ़ी जूम किया है, काफ़ी दूर है मुझसे। तो एक कश्ती भी उनकी तरफ आ रही है, भाई उन्हें नहाने दो, दूर ही रखो अपनी कश्ती को, उनको क्यों डरा रहे हो। तो अब चलते हैं हम दूसरी ओर। तो ये देखिए कुछ सीगल्स यहाँ पे आपको दिखाई देंगे। तो इसके दूसरी ओर ना काफ़ी पत्थर हैं, रॉकी शोर है, वहाँ पे चलकर बैठते हैं और कुछ बातें करते हैं, आपको खूबसूरत सा नज़ारा दिखाते हैं।
तो यहाँ पे है जी पूरा मज़ा आ रहा है, बहुत ही ठंडी ठंडी हवा है, दिल नहीं कर रहा कि गाड़ी में जाके बैठूं। कितना खूबसूरत सा व्यू है यहाँ पे। पीछे जो है सनसेट हो रहा है, आपको दिखाई दे रहा होगा, कलर जो है सूरज के काफ़ी ज़्यादा चेंज हो चुके हैं।
जा रहे हैं बिल्कुल समंदर के पास। ये देखिए कितने सुंदर पत्थर है यहाँ पे, क्या खूबसूरत सा व्यू है। देखिए पानी कितना क्लीन है ना यहाँ पे, वेरी नाइस हो गई है।
शूज़ तो मेरे गीले हो गए हैं और जो ब्लूटूथ वाला बटन था वो भी गिर गया पानी में, लेकिन यहाँ पे इतनी सुंदर आवाज़ आ रही है पानी की, हवा चल रही है ठंडी ठंडी।
मेरे पीछे देखिए वो आ चुके हैं, सीगल्स कहते हैं इन पक्षियों को।
यकीन नहीं हो रहा कि सच में आपको कुदरत की गोद में इतना आनंद भी आ सकता है। मन जो है ना बिल्कुल खुश हो चुका है, सारी थकान उतर चुकी है और इतना सुंदर व्यू, पानी के बिल्कुल पास बैठा हूँ और जो पाँव हैं अभी मैंने पानी में ही डाल लिए हैं और ऑलमोस्ट। और ये देखिए कहीं कहीं ना पत्थरों के बीच में से जो थोड़ा थोड़ा पानी उछल के आ रहा है, कितना खूबसूरत लग रहा है।
अब आ गए हैं गाड़ी में, अब बताते हैं आपको इस जगह को ना Perfume Point क्यों कहा जाता है। आपको लग रहा होगा कि Perfume Point इसलिए कहा जाता है क्योंकि कितनी खूबसूरत है, ठंडी ठंडी हवा चलती होगी, साफ सफाई है। आप जैसा सोच रहे हैं बिल्कुल गलत है। इसे Perfume Point इसलिए कहा जाता है कि जब 1931 में नेपियर में अर्थक्वेक आया था, उसके बाद जो यहाँ के घरों का वेस्टेज का पानी था, यानी कि सीवरेज का पानी था, वो यहाँ पे आके गिरता था। तो पाइप जो थे सीवरेज के यहाँ पे आके गिरते थे, तो बहुत ही बुरी स्मेल आती थी। तो मजाक मजाक में लोगों ने इसका नाम रख दिया Perfume Point। तो अब आपको पता लगा होगा कि Perfume Point क्यों कहा जाता है। लेकिन अब रुकिए, लेकिन अब अब ऐसा कुछ भी नहीं है। कितना खूबसूरत है यहाँ का माहौल, कितनी खूबसूरत हवा है। वो जो पानी है वो यहाँ पे नहीं आता अब। अब तो new zealand में जो सीवरेज का सिस्टम है बड़ा अच्छा कर दिया है इन्होंने, पानी को ट्रीट किया जाता है ज़मीन के नीचे ही इन्होंने ट्रीटमेंट प्लांट जो है पाइप लगाए हुए हैं और ट्रीटमेंट प्लांट में जाता है वो पानी, वहाँ पे ट्रीट होता है पानी। तो यहाँ पे अब कुछ नहीं आता, यहाँ पे लोग आते हैं जब गर्मी हो, ठंडी ठंडी हवा चलती हो तो यहाँ पे आके बैठते हैं लोग, वाटर की एक्टिविटीज़ करते हैं, खाना खाते हैं। कुछ लोग यहाँ पे अपना मोटर होम, कैंपर वैन लेकर आ जाते हैं, खूब एंजॉय करते हैं। तो इस वीडियो को हम यहीं पे बंद करते हैं, जल्दी ही मिलेंगे नई वीडियो में। तब तक के लिए take care, till then good bye.